मैं इस वीडियो में आपको कुछ औषधीय पौधों के बारे में हिंदी में जानकारी दूंगा। इससे पहले मैं अपने शॉर्ट वीडियो में अंग्रेजी भाषा में पहले इस इनके बारे में जानकारी दे चुका हूँ और इस वीडियो में मैं हिंदी में आपको थोड़ा विस्तृत और बताने की कोशिश करूँगा कि जो इनका आयुर्वेद में बहुत ही महत्व है। पहला पौधा है Holarrhena pubescens. यह एक फ्लावरिंग प्लांट और ये फ्लावरिंग प्लांट का वृक्ष है, यानी औषधि पौधा तो है ही, लेकिन इसकी हैबिट जो है माना ये है वृक्ष है जो कि काफ़ी बड़ा होता है और कभी-कभी ये कहीं पे छोटा भी होता है। तो, तो ज़्यादातर ये डेंस फॉरेस्ट के अंदर तो काफ़ी बड़ा पौधा दिखता है और इसको आयुर्वेद में indrajau के नाम से जाना जाता है और इसके अन्य कई नाम हैं जैसे indrajau, kutaj, श्वेत kutaj, कड़वा indrajau और इंग्लिश में इसको kuruchi और conesstree के नाम से जाना जाता है। Kutaj यह भारत के Parnpati Vano में यानी tropical forest में 1000 मीटर तक की ऊंचाई तक के स्थानों में मिलता है और इसका वर्षों से जो है kutaj का जो है औषधीय प्रयोग होता आ रहा है। ये खासकर दस्त और diarrhoea, खासकर amoebic dysentery जिसको बोलते हैं, उसमें ज़्यादा उपयोगी है। इसके अलावा घुटने के दर्द में भी उपयोगी है। दूसरा पौधा Calotropis gigantea है, जिसको हिंदी में Mandar के नाम से ज़्यादा जाना जाता है और और इनके अन्य नाम है जैसे आंकड़े का पौधा, अर्क, Akola, Aak के नाम से भी इसको जाना जाता है। और यह पौधा जो है 4 मीटर तक एकदम छत्तेदार यानी कि इसमें leaves काफ़ी जो है एक डेंस वो बनाती हैं, छत्ता टाइप का। और इसकी शाखाओं से और पत्तियों से दूध निकलता है और पत्ते बरगद के पत्तों के समान जो है मोटे और थोड़ा ये सकुलेंट होते हैं और उसमें सफ़ेद एकदम से सफ़ेद लिए होते हैं यानी प्यूबिसेंस होते हैं, जैसे powder जैसे वो प्यूबिसेंस होते हैं, सफ़ेद लिए होते हैं। और इसका फूल जो है सफ़ेद और इस पर रंगीन चित्तियाँ यानी पर्पल कलर की यानी होती हैं, खासकर बैंगनी टाइप की हल्के सी। और फल इसका जो आम के तुल्य, आम की तरह लगता है हल्का सा यूँ से आम के शेप में। और हरा रंग का होता है और इस यह ज़्यादातर जो है retali भूमि पर ज़्यादा होता है खासकर नदी के किनारों Parnpati Vano के अंदर, यानी tropical forest के अंदर आता है, मिलता है ज़्यादातर। और ज़्यादातर ये नदी किनारे और retali ज़मीन में देखा जाता है। और इसको जो है Aak का उपयोग twacha के रोग में ज़्यादा होता है, जैसे फोड़े के उपचार हेतु। और इसके अलावा टॉनिक और रेचक के रूप में भी, रेचक मीन्स अब शरीर से जैसे वोमिटिंग करके ये मल काफ़ी मतलब विषैली चीज़ों को शरीर से बाहर निकालने में यह कारगर सिद्ध हुआ है। और इसके अलावा अन्य संक्रमण को भी यह के उपचार के लिए होता है। जैसे फेफड़ों में और भी कभी कभी जैसे कुछ अगर संक्रमण हो जाता है तो उसके लिए भी उपयोगी है। इसके अलावा जोड़ों में दर्द और सूजन से भी राहत इस मिलती है। और ख़ासकर गर्भवती महिलाओं में प्रसव पीड़ा को प्रेरित करने के लिए यह बहुत ही उपयोगी माना गया है। और कुछ तो इसकी जड़ को भी कमर में बांधने के लिए वैद्य लोग जो बोलते हैं कि जल्दी आसानी से डिलीवरी हो जाती है। उसके अलावा खुजली दांत जैसी शिकायतों में भी बहुत कारगर है। और यह इसका जड़ को neuro ट्रबल्स में भी उपयोग करते हैं, मानी साइकिक Psycho medicine जिसका नाम होता है, उसमें भी यह उपयोगी है। मतलब जड़ को लोग जो है जैसे तंत्र मंत्र कर वाले बोलते हैं, तंत्र से भी जैसे कि जैसे कि वुमेन्स के लिए बताया गया प्रसव पीड़ा को बढ़ाने के लिए कमर में बांध देते हैं। इसी तरह से घर में रखने से जो है कोई भी बुरी नज़रें ये मतलब का प्रभाव नहीं होता है। तो ये इसको बोलते हैं Psycho यानी neuro ट्रबल्स को ये काफ़ी मतलब मानसिक रोगों को ख़त्म करने में यह बहुत ही उपयोगी है। और इसके अलावा जहरीले कीड़े काटने पर भी कोई भी जैसे कीट काट लेता है, जैसे insect या अन्य कोई बिच्छू वगैरह, तो उसके काटने के स्थान पर इसके पत्तों को पीस करके लगाने से आराम मिलता है। और वहीं एक पाँच से दस ग्राम यदि जड़ को पानी के साथ में घोल करके लेने से पथरी भी निकल जाती है इसमें। और तीसरा पौधा Alangium salviifolium के बारे में मैंने इंग्लिश के अपने शॉर्ट वीडियो में जानकारी दी। तो इसको हिंदी में ankol कहते हैं और संस्कृत में इसका नाम है अंक ankol. और यह एक झाड़ीदार पौधा पौधा होता है, लेकिन कहीं कभी कभी ये बड़ा पेड़ भी हो जाता है, लेकिन अधिकतर झाड़ीदार ही माने एक छुप की तरह होता है, जिसको सर्व बोलते हैं, और पाँच से दस मीटर तक ऊंचा होता है, और कभी कभी small tree भी दिखता है, यानी बड़े tree समझ लीजिए। और ये इसमें फल जो है बेरी जिस टाइप के होते हैं, गोल एलिप्सॉइड और जो हैं पकने पे जो है जामुनी रंग के हो जाते हैं। और ये फल बहुत ही शीतल, स्वादिष्ट और रेचक, मीन्स रेचक जो आयुर्वेद में शब्द होता है रेचक, और बल्य और बात पित्त और क्षयनाशक होते हैं। और फलों से भारी फलों का उपयोग जो है औषधीय गुण में या मानी भारी माहवारी रक्तस्राव जो औरतों में जिसको बोलते हैं डिसएमोनोरिया, एमोनोरिया जो प्रॉब्लम होती है ना, किसी में खून की कमी होने से कम होता है मानसिक menstruation साइकिल किसी में जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो भारी माहवारी यानी डिसएमोनोरिया में इसको जब ज़्यादा menstruation साइकिल में रक्तस्राव होता है तो उसको रोकने के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसके फलों का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा कब्ज की समस्याओं में भी इसके फल से राहत मिलती है। और यह पेड़ प्रायः जो है एरिड यानी बालूदार क्षेत्रों में ज़्यादा मिलता है, tropical forest यानी tropical रेंज के अंदर, यानी tropical forest में, और जिसको खासकर Parnpati van कहते हैं। धन्यवाद जी। Please like and subscribe this video.